वेलकम बैक, आप सबका फिर स्वागत है मेरे चैनल पर सही चैनल, जिसमें आप सबको फिशेस के बारे में बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है। जैसा कि हर एक नए टॉपिक के साथ आता हूँ, आज का एक टॉपिक है, आज हम लेकर आए हैं, आज मैं लेकर आया हूँ top ten fishes that die early, dying fast fishes. जो फिशेस जो है बहुत जल्दी मर जाती हैं एक्वेरियम के अंदर, जो top 10 है फिशेस लाने के रखने के बाद बहुत जल्दी मर जाती है। हालांकि बहुत सारे फिशेस हार्डी भी होते हैं, पीसफुल भी होते हैं, लॉन्ग लास्टिंग भी फिशेस होते हैं जो बहुत ज़्यादा साल तक भी जीते हैं। लेकिन ये 10 फिशेस हैं जो बहुत जल्दी मर जाती हैं एक्वेरियम हॉबी के अंदर। देखिए, जैसा कि आप सब जानते हैं, फिशेस जो है बहुत सालों तक भी जीती है, बहुत सारे बहुत डिसीज़ भी पैदा हो जाते हैं फिशेस के अंदर। अगर उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं करें तो फिशेस जो है बहुत सेंसिटिव होती है। जो अभी मैं लिस्ट में बात करने जा रहा हूँ वो बहुत सेंसिटिव फिशेस होती हैं। डिसीज़ अटैक होने के बाद या डिसीज़ या कोई भी डिसीज़ लग जाने के बाद अगर इमीडिएटली आप उसको ट्रीटमेंट नहीं करेंगे तो ये संभाल नहीं पाएगी, टॉलरेट नहीं करेगी, बहुत जल्दी फिशेस मर जाएंगी। उसमें सबसे पहला है कैट फिश, या आप कहा जाए तो प्लेको फिश। जो कैट फिश जो है बहुत जल्दी फिशेस मर जाती है क्योंकि बहुत सेंसिटिव होती है पानी की क्वालिटी को, ये टेम्परेचर को सडन वाटर चेंजेस होने से या सडन टेम्परेचर ड्रॉप होने से या हाई होने से बर्दाश्त नहीं करती, बहुत जल्दी फिशेस मर जाती है। बहुत से लोग देखते हैं कि फिशेस एक्टिव रहती है, हेल्थी रहती है, अच्छी खाती पीती फिशेस है, लेकिन इमीडिएटली मर जाती है। इसका रीज़न यही है कि फिशेस जो है बहुत सेंसिटिव होती है, थोड़ी भी अगर कमी पेश हो जाए तो फिशेस ज़िंदा नहीं रह पाती। और दूसरी फिशेस है डिस्कस। हाँ, डिस्कस आप सब जानते हैं ये फिशेस जो है बहुत कॉस्टली होती है, बहुत से लोग उसको रखना पसंद करते हैं। लेकिन इसके साथ साथ ये भी जान लें फिशेस जो है बहुत डिफ़िकल्ट होती है उसकी केयर, और बहुत डिफ़िकल्ट होती है इन फिशेस को लॉन्ग लाइफ रखना, क्योंकि फिशेस जो है बहुत ही सेंसिटिव होती है water quality के लिए और पीएच लेवल के लिए। थोड़ा भी पीएच लेवल ड्रॉप हो जाए या हाई हो जाए तो फिशेस सिक हो जाती हैं और इमीडिएटली ट्रीटमेंट ना करने की वजह से ये फिशेस मर भी सकती हैं। इसलिए फिशेस जो है मैंने लिस्ट में डाला है क्योंकि ज़्यादा पानी के अंदर अमोनिया बनने की वजह से या टेम्परेचर ड्रॉप होने की वजह से विदाउट एनी रीज़न जो है फिशेस मर जाती हैं। अच्छी लगती है फिशेस, खाई पी रहती है, एक्टिव रहती है, इतनी नज़र भी नहीं आती, इंटरनल डिसीज़ हुआ रहता है, हम उसकी साइंस नहीं पहचान पाते, जो इसकी वजह से फिशेस जो है बहुत जल्दी मर जाती हैं। बाद में शॉक हो जाते हैं कि किस तरह फिशेस मर गई। तो ये कॉमन है, ये हो जाता है, आप टेंशन ना ले, लेकिन थोड़ी चीज़ें हैं उन चीज़ों का ध्यान रखेंगे, फिशेस जो है नहीं मरेगी। और तीसरा है tiger barb. Tiger barb fishes को कौन नहीं जानता, जो फिशेस जो है बहुत पॉपुलर है एक्वेरियम हॉबी में, बिगिनर्स भी इसको जानते हैं। ये बहुत ज़्यादा सेल की जाने वाली फिशेस भी है और ज़्यादातर पर फिशेस इसको रखना पसंद करते हैं इसकी लुक की वजह से, इसके स्टिप्स की वजह से। लेकिन ये फिशेस जो है वार्म वाटर फिशेस है, बहुत सारे लोग लाकर इसको goldfish के साथ या कोल्ड वाटर फिश के साथ मिक्स कर देते हैं, जिसकी वजह से फिशेस ज़्यादा दिन तक नहीं जी पाती।
ये फिशेस जो है बहुत सेंसिटिव होती है, थोड़ा भी अगर पानी के अंदर ड्रॉप, टेम्परेचर ड्रॉप हो जाए या हाई हो जाए, पानी सडन चेंज हो जाए या अमोनिया लेवल बढ़ जाए या नाइट्रेट लेवल भी बढ़ जाए तो फिशेस जो है बहुत जल्दी मर जाती हैं। ये फिशेस जो है डिसीज़ को या कोई भी डिसीज़ अटैक हो जाए या कोई बीमारी अटैक हो जाए उसको संभाल नहीं पाती, बहुत सेंसिटिव होती है, इसलिए फिशेस बहुत जल्दी मर जाती हैं। और चौथा जो है angelfish है। हाँ, angelfish जो है बहुत ब्यूटीफुल फिशेस है, ज़्यादातर पर रखने जाने वाली, रखी जाने वाली फ़िश है, बहुत सारे इसको पसंद करते हैं, लेकिन ज़्यादा मरने वाली फिशेस में से भी ये एक फिशेस है जो angelfish है, क्योंकि ये फिशेस भी वार्म वाटर फिश है। बहुत से लोग लाकर इसको goldfish के साथ या मोलिस के साथ या फिन निबलिंग फिशेस के साथ लाकर डाल देते हैं, जिसकी वजह से फिशेस जो है बहुत जल्दी मर जाती है। और एक प्रॉब्लम है इन फिशेस का, ये फिशेस का माउथ जो है, मुंह जो है बहुत छोटा होता है। आप नॉर्मल प्लेट डालेंगे तो खाने में बहुत तकलीफ़ होती है, प्रॉपर फूड फीडिंग नहीं होती और टेम्परेचर सडन चेंजेस होने से या पानी सडन चेंजेस होने से इस तरह फिशेस जो है बहुत जल्दी मर जाती है विदाउट एनी रीज़न। आपको पता ही नहीं चलता कि फिशेस बहुत सारी एक्टिव रहती है, फिशेस जो है खेलती रहती है, खाती रहती है, लेकिन इमीडिएटली मर जाती है। इसी तरह क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव फिशेस है। लेकिन थोड़े फिश ज़्यादातर पर angelfish जो है, जैसा कि ब्लैक angelfish है या सिल्वर angelfish या वाइट angelfish है, इस तरह के फिशेस जो बहुत जल्दी मर जाते हैं जो वीक होते हैं। angelfish में बहुत सारे हार्ड फिशेस हैं, जैसा कि मोनो angelfish है या कोई फिशेस angelfish है, तो ये फिशेस जो है सर्वाइव कर जाएंगे। जो छोटी फिशेस होती हैं, black and white fishes mix होती हैं या डार्क ब्लैक होती है या सिल्वर कलर की होती हैं, ये फिशेस जो है angelfish में बहुत जल्दी मर जाती हैं। और पांचवा फिश goldfish है। ऑफकोर्स goldfish को कौन नहीं जानता, बहुत ब्यूटीफुल फिशेस होती हैं और बहुत अट्रैक्ट करती है लोगों को, और लकी फिशेस में से एक फिशेस भी है। बहुत से लोग इसको रखना पसंद भी करते हैं, लेकिन ओवर फीडिंग की वजह से और टेम्परेचर इनस्टेबिलिटी की वजह से और पानी का ख़राब होने की वजह से फिशेस बहुत जल्दी मर जाती हैं। ज़्यादातर पर फिशेस जो है goldfish ओवर फीडिंग की वजह से मर जाती है। बहुत से लोग उसको फीडिंग कर देते हैं। ये फिशेस मेस्सी ईटर है, जितना भी फूड डालोगे 24 घंटे फूड आप फीड करते रहो, खाते रहेगी खाते रहेगी। इसको लोग जो बिगिनर्स होते हैं लाकर डालते हैं, उसकी मेटाबॉलिज्म को समझ नहीं पाते, फूड डालते रहते हैं, जिसकी वजह से फिशेस बहुत जल्दी मर जाती हैं। तो ये पांच टॉप फिशेस थे जो बहुत जल्दी फिशेस मर जाती हैं top 10 में। और थोड़े पांच फिशेस हैं जो अभी मैं नाम बताऊंगा, डिटेल्स में नहीं जाऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो रहा है। जैसा कि छठवां फिश जो है कोरी कोरिडोरी कैट फिश है, ये भी बहुत जल्दी मर जाती हैं क्योंकि सेंसिटिव होती है। और सातवां किसिंग गोरामी, ये भी बहुत जल्दी मर जाती हैं क्योंकि ये फिशेस फूड बहुत कम खाती हैं, सिर्फ आलगे पर सर्वाइव कर जाती हैं। कभी-कभी ऐसा होता है 8-10 दिन तक ये फिशेस फूड खाना स्टॉप कर देती है, उसके बाद सूख कर मर जाती है। और आठवां ग्लो फिश, ग्लो फिश भी जो है बहुत सेंसिटिव होती है, कलर दिया जाता है, जो बहुत जल्दी सर्वाइव नहीं कर पा, जो ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं कर पाती थोड़े थोड़े रीज़नों की वजह से, जैसा कि वाटर चेंजेस हो, हो जाए ज़्यादा या टेम्परेचर ड्रॉप हो जाए तो फिशेस बहुत जल्दी मर जाती है। और नौवां जो है डाइट पैरेट फिश डाई यानी जो डाइंग करके उसको डिज़ाइन, उसके ऊपर डिज़ाइन किया होता है पैरेट फिश के ऊपर, या उसके ऊपर हार्ट्स होते हैं या किसी तरह के डिज़ाइन बनाकर देते हैं। हालांकि ये एक्वेरियम स्टोर में लुक देती है, ब्यूटीफुल आपको अट्रैक्ट करती है, ब्यूटीफुल होती है। जब आप एक्वेरियम में अपने लाकर डालेंगे तो एक महीने के अंदर अंदर ही ये मर जाती है। और दसवां फ़िश जो है female betta fish. Female betta fish जो बहुत रेयर अवेलेबल है एक्वेरियम स्टोर में, लेकिन आप ब्रीड करने के लिए लेकर आते हैं, लाकर ब्रीड कर देते हैं सक्सेसफुली कभी-कभी, लेकिन ब्रीड करने के बाद फिशेस बहुत जल्दी मर जाती हैं। तो ये टेन फिशेस थे जो बहुत जल्दी मर जाती हैं, top 10 फिशेस हैं। हालांकि दूसरे फिशेस भी हैं, लेकिन उनमें से top 10 लिस्टेड है जो बहुत जल्दी फिशेस मर जाती हैं। इसलिए आप अगर ये फिशेस आप ख़रीद रहे हैं तो ये लेने से पहले इस वीडियो को ज़रूर ले देख लें और देखकर अगर आप कैपेसिटी रखते हैं या अगर आपको जानकारी है कि किस तरह प्रॉपर केयर करना है फिशेस को, तब आप इनको लॉन्ग लाइफ तक भी रख सकते हैं। और तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल होगा। अगर हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। फिर एक नए टॉपिक के साथ मिलते हैं, जब तक के लिए बाय बाय, खुदा हाफिज़, सत श्री अकाल, गुड बाय।